दोस्तों, खाने के साथ अगर अचार मिल जाए तो खाने का टेस्ट ही बढ़ जाता है, चाहे फिर वो आम का अचार हो, चाहे फिर वो मिक्स पिकल हो या फिर कोई भी। गर्मी के सीज़न में तो हम लोग अक्सर अचार बनाते रहते हैं, आम का हो या फिर कोई भी अचार बना लेते हैं, और जिसको हम लोग बनाने के बाद धूप में रख देते हैं काफ़ी टाइम तक। लेकिन ये जो मैं अचार आज बनाने वाली हूँ वो हरी सब्जियों का अचार। तो कभी आपने सुना है हरी सब्जियों का अचार? तो लेकिन आज मैं बनाने वाली हूँ और आप लोगों को बताने वाली हूँ कि ये कैसे बनता है। सर्दियों के सीज़न में ये मैं अक्सर बनाती हूँ, मेरे हनी को बहुत पसंद होता है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के पैसे बिल्कुल भी नहीं लगते हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर से कर दीजिएगा। और लाइक करने के बाद दोस्तों आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट है कि इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे थोड़ी सी गोभी, थोड़ा सा आलू। आलू हमें ध्यान रखना है कि छोटे छोटे आलू हमें लेने हैं, और कुछ ले लेंगे सेम, और हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले लीजिए जितना आपको बनाना है। तो यहाँ करना ये है कि हमें गोभी, आलू और सेम जो है उसे हल्का सा स्टीम देना है, यानी कि 2 मिनट तक हम इसको पानी में उबाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आलू और गोभी को तो उबाल लिया है। अब हम सेम को काट करके इसको एक स्टीम दे देते हैं। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि हरी मिर्च को हमें पकाना नहीं है, हरी मिर्च को बस हम ऐसे ही काट करके इस अचार में डालेंगे। तो ये देखिए हमारा सेम जो है वो काफ़ी अच्छे से कट गया है। अब हम इसको काटने के बाद आलू को भी छील लेते हैं और उसको भी काट लेते हैं। अब सेम को बॉईल करने के लिए यहाँ पर हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और इसी गर्म पानी में हम बस 2 मिनट तक इस सेम को बॉईल कर लेंगे। तो अब हमारा सेम भी जो है वो उबल चुका है, तो किसी अब स्ट्रेनर में हम इसको निकाल लेंगे। और अब हम इसके बाद हरी मिर्च को 2 भाग कर देंगे। अगर आप इसको बीच से स्लिट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसका 2 पार्ट कर दे रही हूँ। अब हम इन सब्जियों को धूप में रख देंगे। तो इन सब्जियों को हमें एकदम से नहीं सुखाना है, बस 1-2 घंटे के लिए हमें धूप में छोड़ देना है ताकि ऊपर का पानी वो जो सूख जाए। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
तो फ्रेंड्स, सब्जियां हमारी धूप में हमने इसे 2 घंटे के लिए सुखा लिया है और ये सूख गया है। अगर आपके पास धूप नहीं आ रही है तो आप इसे पंखे के नीचे भी 2-3 घंटे के लिए ड्राई कर सकते हैं। तो ये हमारा अच्छे से ड्राई हो गया है। तो चलिए अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं। मसाला जो है बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स है, आपको आसानी से अपने किचन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने 1 चम्मच अजवाइन और कलौंजी ले लिया है, 1 चम्मच सरसों का दाना ले लिया है, या फिर सरसों की जगह पर आप राई का भी यूज़ कर सकते हैं। राई जो एकदम बारीक वाला होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो फिर आप दोनों भी इसमें डाल सकते हैं। 1 चम्मच काला नमक ले लिया है, 1 चम्मच सफ़ेद नमक और 1 चम्मच हल्दी का पाउडर। 4 से 5 हमने लाल मिर्च ले लिया है। लाल मिर्च की जगह पर आप लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें हमने डाल दिया है 1 चम्मच राई और सरसों के दाने। तो और इसमें हम डाल देंगे सूखी हुई लाल मिर्च और इन सारी चीज़ों को हमें एक फाइन पाउडर बना लेना है। तो अब हम इन सारी सब्जियों को एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें जाएगा सरसों का तेल। तो सरसों का तेल हमने 1 कटोरी डाल दिया है इसमें, क्योंकि अचार में जब हम थोड़ा सा तेल ज़्यादा डालते हैं सरसों का तो अचार का टेस्ट काफ़ी बढ़ता है, बहुत टेस्टी लगता है। इसके बाद इसमें जाएगा हल्दी का पाउडर, सफ़ेद नमक, काला नमक, अजवाइन और कलौंजी। और ये हमने जो मसाले पीस के रखा था उसको हम इसमें मिक्स करेंगे। तो इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें मिला देना है ताकि सभी जगह पर कोट हो जाए मसालों का अच्छे से। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा टेस्टी सा यम्मी सा वेजिटेबल अचार बनकर रेडी है बिल्कुल खाने के लिए। और आप इसे इंस्टेंटली बनाकर सर्व कर सकते हैं, ये काफ़ी टेस्टी लगता है और आप इसको 10 दिन तक रखकर भी खा सकते हैं। वैसे 10 दिन रहता नहीं है घर में, उससे पहले ही आपका ये अचार ख़त्म हो जाएगा। आप इस अचार को राइस के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिएगा और खाने का टेस्ट डबल हो जाता है। तो देख करके तो आपके मुंह में पानी आ ही रहा होगा दोस्तों। तो एक बार ज़रूर से बनाइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को ज़रूर से खिलाइएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.